Hello, welcome to Magnet Brains Hindi medium. मेरा नाम है अवनीश त्रिपाठी। तो कक्षा बारह राजनीति विज्ञान की जो दूसरी पुस्तक है स्वतंत्र भारत में राजनीति, उसका एक बेहद खास चैप्टर पार्ट चार भारत के विदेशी संबंध, ये हमने देखे हैं, उसके सारे टॉपिक्स देखे, इसका पूरा चैप्टर देखा। और आज इस इंपॉर्टेंट चैप्टर का हम देखेंगे एक महत्वपूर्ण टॉपिक, वो है एनसीईआरटी सॉल्यूशन। जैसा कि हम हर चैप्टर में एनसीईआरटी सॉल्यूशन करते हैं, इस चैप्टर का भी एनसीईआरटी सॉल्यूशन करेंगे और जो महत्वपूर्ण सवाल है उसके जवाब देखेंगे, एक मॉडल आंसर देखने का प्रयास करेंगे। पर इससे पहले कि मैं ये महत्वपूर्ण चैप्टर के एनसीईआरटी सॉल्यूशंस कराऊं, एक बात की जानकारी आप जरूर ध्यान रखिएगा कि magnet brains hindi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आप घर बैठे कक्षा सात से बारह तक की सारी शिक्षा निःशुल्क करते हैं या प्राप्त करते हैं। मतलब यह है कि आप यूपी बोर्ड से पढ़ते हो, बिहार बोर्ड से पढ़ते हो या आप किसी भी सीबीएसई बोर्ड को ही फॉलो करते हैं, बिना किसी पेड सब्सक्रिप्शन के आप आराम से घर बैठे पढ़ाई कर सकते हैं। तो इसी महत्वपूर्ण जानकारी के साथ हम शुरू करते हैं आज का ये महत्वपूर्ण एनसीईआरटी सॉल्यूशन का सेशंस और देखते हैं कि इसके कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। प्रश्न नंबर एक है कि इन बयानों के आगे सही या गलत का निशान लगाइए। ट्रू फॉल्स का यहां पर आपको बताना है कुल मिलाकर। तो है कि गुट निरपेक्षता की नीति अपनाने के कारण भारत सोवियत संघ और संयुक्त राज्य अमेरिका दोनों की सहायता हासिल कर सका। उत्तर है सही, बिल्कुल ठीक बात है। देखिए इसके सारी आ, हमने बेसिक जानकारियां तो हासिल कर ही ली हैं कि भाई 1945 से शीत युद्ध चल रहा था, है ना, कोल्ड वॉर जिसको कहते हैं। अब जब ये शीत युद्ध चल रहा था तो दुनिया दो भाग में बटी थी। एक सोवियत संघ के पीछे जा रही थी जो साम्यवादी विचारधारा थी जिसका नेतृत्व रूस कर रहा था और पंद्रह गणराज्य थे, और एक कौन था, अमेरिका। तो ये दो महत्वपूर्ण महाशक्तियां थीं। अब भारत क्या था, भारत को अगर मान लीजिए इसमें से किसी भी एक देश का नेतृत्व के पीछे जाता तो दो चीजें कॉम्प्रोमाइज होती। एक तो भारत की संप्रभुता यानी स्वयं का निर्णय लेने का अधिकार जो सदियों के बाद आजादी से मिला था वो अब इसके हिसाब से चलना पड़ता। दूसरा, कुछ फायदे हमें सोवियत संघ से लेने थे, कुछ फायदा हमें अमेरिका से लेना था, तो हम दोनों गुटों के साथ फायदा ले सकें इसका प्रयास हमने किया और मिला भी। तो इसलिए ये कथन बिल्कुल ठीक है, भारत ने दोनों की सहायता प्राप्त की और सोवियत संघ के विघटन के बाद अमेरिका से ज्यादा सहायताएं मिली उसके बाद में। अगला है कि अपने पड़ोसी देशों के साथ भारत के संबंध शुरुआत से ही तनावपूर्ण रहे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। पाकिस्तान ने जबरदस्ती तनावपूर्ण बनाया, इसके अलावा हम बाकी सभी देशों के साथ संबंध तो हमारे ठीक ही रहे हैं, तो ऐसा कहना बिल्कुल गलत है, हमारा तनावपूर्ण संबंध नहीं रहा है। और शुरू में तो चीन के साथ भी भारत चीनी भाई भाई का संबंध चल रहा था। शीत युद्ध का असर भारत पाक संबंध पर पड़ा, बिल्कुल ठीक बात पड़ा, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। क्यों पड़ा? अब देखिए पाकिस्तान जो है वो सदैव भारत से परेशान रहता था और पाकिस्तान धीरे से जब भारत ने गुट निरपेक्षता आंदोलन अपनाया, बोला कि ना हम अमेरिका के पीछे जाएंगे ना हम सोवियत संघ के पीछे जाएंगे, पाकिस्तान महाराज अमेरिका की शरण में चले गए। और पाकिस्तान को क्या किया, अमेरिका ने खूब इस्तेमाल किया, सोवियत संघ के खिलाफ मोर्चेबंदी में एक अड्डा बनाया और इससे भारत पाकिस्तान के संबंधों में भी खटास आ रही थी। भारत थोड़ा सोवियत संघ के नजदीक दिखाई पड़ रहा था, तो इसलिए ये बिल्कुल ठीक सम, ये ठीक स्टेटमेंट है। 1971 की शांति और मैत्री की संधि संयुक्त राज्य अमेरिका से भारत की निकटता का परिणाम थी, गलत स्टेटमेंट है, ये बिल्कुल भी सही नहीं है।
अब अगला प्रश्न देखते हैं जोड़ी मिलाने का। 1950 से चौसठ के दौरान भारत की विदेश नीति का लक्ष्य पंचशील, बांडुंग सम्मेलन, दलाई लामा और इधर स्तंभ दो हैं। आइए इसको मैच करके उत्तर देखते हैं। तो 1950 से चौसठ के दौरान भारत की विदेश नीति का लक्ष्य क्या था? क्षेत्रीय अखंडता और संप्रभुता की रक्षा तथा आर्थिक विकास। तो हमारी जो अखंडता है बनी रहे और इसके अलावा संप्रभुता, सोवरेनिटी जो है, निर्णय लेने का अधिकार जो हमारा वो अखंड बना रहे और आर्थिक विकास करें। पंचशील क्या था? शांतिपूर्ण सह अस्तित्व के पांच सिद्धांत। किसके बीच में? भारत और चीन के बीच में यह समझौता हुआ था और इसमें दोनों देशों ने शांतिपूर्ण सह अस्तित्व की बात की थी कि हम दोनों एक दूसरे के एग्जिस्टेंस को मान्यता प्रदान करेंगे, हम शांतिपूर्ण तरीके से एक साथ निवास करेंगे, कोई किसी की संप्रभुता में हस्तक्षेप नहीं करेगा और संबंध मधुर बने रहेंगे। बांडुंग सम्मेलन जो था ये इसकी परिणति गुटनिरपेक्ष आंदोलन में हुई। ये अफ्रो एशियाई देशों का एक तरह का सम्मेलन रहा बांडुंग, और यहाँ पर फिर ये तय किया गया कि भैया हम एक गुटनिरपेक्ष आंदोलन चलाएंगे, हम इस सोवियत संघ और अमेरिका के बीच जो जंग चल रही है, शीत युद्ध जो चल रही है, अप्रत्यक्ष लड़ाई, उसका हिस्सा नहीं बनेंगे। दलाई लामा कौन थे? तो तिब्बत के धार्मिक नेता जो सीमा पार करके भारत चले आए। जब तिब्बत को कब्जा लिया चाइना ने तो वो कोशिश ये करता था कि दलाई लामा को कैप्चर करे, पकड़े, मारे, तो दलाई लामा ने वहां से छोड़कर भारत में शरण ले ली। ठीक है, अब एक, हाँ ठीक है, ये हमने कर लिया। अब देखते हैं नेहरू विदेश नीति के संचालन को स्वतंत्रता का एक अनिवार्य संकेतक क्यों मानते हैं? अपने उत्तर में दो कारण बताइए। अब देखिए, नेहरू विदेश नीति के संचालन को स्वतंत्रता का अनिवार्य संकेतक क्यों मानते हैं? देखिए, एक तो अनिवार्य संकेतक इसलिए मानते हैं क्योंकि भाई हमारा जो विदेश नीति है उसे अगर हम खुद बनाएंगे तो हमारी संप्रभुता भी बनी रहेगी और हम अपने निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र रहेंगे और अपनी नीतियां भी बना पाएंगे। तो भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री और विदेश मंत्री दोनों मंत्रालय उनके पास था, मतलब प्रधानमंत्री तो थे ही, विदेश मंत्रालय भी था। 1946 से 1964 तक उन्होंने भारत की विदेश नीति की रचना और क्रियान्वयन पर गहरा प्रभाव पड़ा डाला। उनके विदेश नीति के जो तीन उद्देश्य थे वो देख लीजिए। कठिन संघर्ष से प्राप्त संप्रभुता को बचाए रखना, यही मैं कह रहा था। जो ये क्वेश्चन में पूछा गया है कि नेहरू क्यों मानते थे कि ये स्वतंत्रता का अनिवार्य संकेतक है, क्योंकि इसका मतलब अगर हम अपनी विदेश नीति खुद बना पा रहे हैं, इसका मतलब ये हुआ कि हम अपनी संप्रभुता बनाए रखे हैं, इसका मतलब ये हुआ कि हम कोई भी निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र हैं। क्षेत्रीय अखंडता को बनाए रखना और तेज रफ्तार से आर्थिक विकास करना, पहला लक्ष्य ये था उनकी विदेश नीति का। नेहरू इन उद्देश्यों को गुटनिरपेक्षता की नीति अपनाकर हासिल करना चाहते थे। ठीक है, नेहरू विदेश नीति के संचालन को स्वतंत्रता का एक अनिवार्य संकेतक इसलिए मानते थे क्योंकि विदेश नीति का संचालन वही देश कर सकता है जो स्वतंत्र हो। भाई नेहरू ये कहते थे कि वही अगर आप स्वतंत्र हैं तो विदेश नीति बनाने की स्वतंत्रता आपको होनी चाहिए। वो इसलिए मानते थे कि जो स्वतंत्र है वही तो विदेश नीति बनाएगा, बाकी जो स्वतंत्र ही नहीं है तो वो दूसरे के आश्रित रहेगा, दूसरे उसकी नीति को संचालित करेंगे। जैसे उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले भारत स्वयं अपनी विदेश नीति का संचालन नहीं करता था, बल्कि ब्रिटिश सरकार उसकी विदेश नीति का संचालन करती थी।
अगला प्रश्न है कि विदेश नीति का निर्धारण घरेलू जरूरत और अंतर्राष्ट्रीय परिस्थितियों के दोहरे दबाव में होता है। ठीक बात है, यानी जब भी हम विदेश नीति बनाते हैं तो एक तो हमारे घरेलू जरूरतें होती हैं और कुछ बाहरी दबाव होते हैं, दोनों के साथ विदेश नीति बनाई जाती है। 1960 के दशक में भारत द्वारा अपनाई गई विदेश नीति से एक उदाहरण देते हुए अपने उत्तर की पुष्टि कीजिए, ऐसा पूछा गया है। उत्तर है, विदेश नीति का निर्धारण घरेलू जरूरत और अंतर्राष्ट्रीय परिस्थितियों के दोहरे दबाव में होता है। यह कथन सत्य है क्योंकि प्रत्येक देश राष्ट्रीय हितों को प्राथमिकता देता है। बिल्कुल ठीक बात है। पहले भारत सोवियत संघ पर निर्भर था क्योंकि सोवियत संघ ने कश्मीर के मामले में भारत की सहायता की थी, तो हमारी विदेश नीति उधर की तरफ थी। उन्नीस सौ बासठ में चीन के आक्रमण के समय भारत को अपनी सुरक्षा नीति, उत्तर पूर्व के क्षेत्रों के प्रति अपनी नीति, सैनिक ढांचे के आधुनिकीकरण आदि के बारे में फिर विचार करना पड़ा और रक्षा के खर्च में वृद्धि करनी पड़ी। ये भी हमने नीति बदली। भारत ने 1960 के दशक में जो विदेश नीति अपनाई, इस पर चीन और पाकिस्तान के युद्ध, राजनीतिक परिस्थितियां और शीत युद्ध का प्रभाव स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है। ये बिल्कुल ठीक बात है। कहने का क्रक्स इस क्वेश्चन का क्या है कि जो परिस्थितियां बनी रहती हैं हम उन्हीं परिस्थितियों के अनुसार अपनी विदेश नीतियां बनाते हैं, यहां पर यह कहना चाह रहा है। और जो परिस्थितियां भारत में बनी उसका विदेश नीति पर प्रभाव स्पष्ट रूप से देखा भी गया। जैसे मान लीजिए पहले हम थोड़ा सोवियत संघ के करीब आए, सोवियत संघ जब विघटन होने लगा तो हमको लगा कि भाई अब तो सोवियत संघ रहा नहीं तो अमेरिका से हमें संबंध बनाने पड़ेंगे, हम थोड़ा उधर भी शिफ्ट हुए। अमेरिका ने भी देखा कि पाकिस्तान की बहुत जरूरत नहीं रही तो भारत का कश्मीर पे जो स्टैंड उसका था उसने भी बदला। तो अपने अंदर की जरूरतें और परिस्थितियों को देखकर विदेश नीति बनता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। पहले भारत जैसे इसराइल फिलिस्तीन का मामला है तो भारत फिलिस्तीन की तरफ खड़ा दिखाई पड़ता था, फिर भारत ने स्टैंड चेंज किया, हम इसराइल की तरफ मजबूती से खड़े हुए। अगला प्रश्न है कि अगर आपको भारत की विदेश नीति के बारे में फैसला लेने को कहा जाए तो आप किन दो बातों को बदलना चाहेंगे? ठीक इसी तरह यह भी बताएं कि भारत की विदेश नीति के किन दो पहलुओं को आप बरकरार रखना चाहेंगे। अब देखिए बहुत सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, इस ये ऐसा क्वेश्चन है जिसमें आप अपने मत भी दे सकते हैं, फिर भी देख लीजिए। पिछले कुछ वर्षों से भारत की विदेश नीति परिवर्तन के दौर से गुजर रही है। भारत की विदेश नीति में चीन और पाकिस्तान के साथ जिस प्रकार की नीति अपनाई जा रही है उसमें बदलाव की आवश्यकता है, क्योंकि उससे उस तरह के परिणाम नहीं मिल पा रहे हैं जैसे मिलने चाहिए। तो यहां पर एक ये आ सकता है कि पाकिस्तान और चीन के प्रति जो नीति है वो बदलनी पड़ेगी। जैसे मान लीजिए पहले हम कहते थे कि हम रिएक्ट करेंगे, अब हम प्रोएक्ट करेंगे कि हम घुस के मारेंगे या हम मुंह तोड़ जवाब देंगे, हम थोड़ा सा एग्रेसिव वाला जवाब देंगे। ये एक विदेश नीति बदली जा सकती है। भारत की विदेश नीति के दो पहलू को जो बरकरार रखा जाए, एक तो गुटनिरपेक्षता के अस्तित्व को बनाए रखना चाहिए। गुटनिरपेक्षता के, अब आप सर पूछ सकते हैं कि सर ये बताओ जब सोवियत संघ का विघटन हो गया तो गुटनिरपेक्षता को बनाए रखने का क्या मतलब है? आज भी गुटनिरपेक्ष है संस्था, इसका मतलब यह है कि सांकेतिक रूप से ये बना रहे। पहली बात तो भारत के एक प्रबल स्टैंड का ये इंडेक्स है, मतलब सूचक है कि भारत ने इतना कठोर भी कदम उठाया था कि जब पूरी दुनिया सोवियत संघ और अमेरिका के पीछे जाने को बेताब थी तब भारत ने एकदम अकेले चलने का निर्णय लिया था। ये अपने आप में एक बड़ा कदम था, तो हम उसको बचाए रखेंगे तो भारत के एक नाम बना रहेगा। दूसरा ये कि ठीक है, दो शक्तियां नहीं है, लेकिन आज भी बहुत महाशक्तियां हैं। अगर गुटनिरपेक्ष आंदोलन को हम बनाए रखेंगे तो हम ये कह सकते हैं कि आज भी हम किसी देश के पीछे नहीं चलेंगे, हम अपनी मर्जी से चीजों को चुनेंगे। दूसरा क्या बनाए रख सकते हैं, भारत को संयुक्त राष्ट्र संघ के साथ सहयोग जारी रखना चाहिए क्योंकि इससे अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को प्रोत्साहन मिलता है। तो दूसरा जो विदेश नीति में हमारा स्टैंड है कि हम यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के साथ खुल मिलकर काम करते हैं, हमें वो करते रहना चाहिए, इससे शांति बनी रहती है। और ऐड करना चाहें तो भारत का जो नो फर्स्ट यूज न्यूक्लियर हमारे परमाणु नीति है, हम उसको भी बनाए रखेंगे। ऐसा भी हम कह सकते हैं कि हम किसी को कभी छेड़ेंगे नहीं, हम अशांति क्रिएट नहीं करेंगे, है ना, लोकतंत्र के समर्थन में हमेशा खड़े रहेंगे। ये सब नीतियां हम बनाए रख सकते हैं। तो ये आप लिख सकते हैं आंसर में। अगला सवाल है, संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, भारत की परमाणु नीति और विदेश नीति के मामले पर सर्वसहमति। अब भारत की परमाणु नीति की बड़ी विस्तृत चर्चा भी हो सकती है। कई बार मैंने कई चैप्टर में, सुरक्षा वाले चैप्टर में भी आपसे चर्चा की थी बुक वन में, कि भाई परमाणु को, पहली बात तो हमारे परमाणु परीक्षण को लेकर बहुत आक्षेप लगाए गए, बहुत हमें रोका टोकी किया गया। तो हमने दो जरूरतें दुनिया को बताई कि एक तो हमें ऊर्जा के साधन के रूप में भी न्यूक्लियर का यूज करना है, भाई हमें उससे एनर्जी बनानी है। दूसरा, हमें अपनी आत्मरक्षा के लिए भी जो है परमाणु हथियार बनाने पड़ेंगे। इसलिए हमने चौहत्तर के आसपास भी, अट्ठानवे में भी अपने परमाणु परीक्षण किए। फिर हमारी नीति यह है कि नो फर्स्ट यूज, हम पहले किसी पर प्रयोग नहीं करेंगे, हम केवल शांति बनाए रखने के लिए, आत्मरक्षा के लिए ये कर रहे हैं। ये नीति हमें आगे बनाकर चलनी पड़ेगी। तो भारत ने 1974 के मई में परमाणु परीक्षण किया। तेज गति से आधुनिक भारत के निर्माण के लिए नेहरू ने हमेशा विज्ञान और प्रौद्योगिकी पर अपना विश्वास जताया। साइंस एंड टेक्नोलॉजी को लेकर हम पहले से कर रहे थे, इसरो उस जमाने में शुरू हुआ और आज देखिए कहां पहुंच गया। नेहरू की औद्योगिकरण की नीति का एक महत्वपूर्ण घटक परमाणु कार्यक्रम था। इसकी शुरुआत 1940 के दशक के अंतिम सालों में ही होमी जहांगीर भाभा के निर्देशन में शुरू हो चुकी थी। भारत शांतिपूर्ण उद्देश्य, ये जरूर लिखिएगा, पीसफुल ऑब्जेक्टिव, शांतिपूर्ण उद्देश्यों में इस्तेमाल के लिए परमाणु ऊर्जा बनाना चाहता था। नेहरू परमाणु हथियारों के खिलाफ थे। उन्होंने महाशक्तियों पर व्यापक परमाणु निशस्त्रीकरण के लिए भी जोर दिया था। और देखिए ये वो जमाना था जब नेहरू जब तक थे तब तक शीत युद्ध बहुत तेजी से शुरू हो रहा था। अमेरिका और सोवियत संघ दोनों तेजी से खूब सारे हथियार या शस्त्रीकरण कर रहे थे। तो भारत हमेशा शीत युद्ध का विरोधी था। भारत शस्त्रीकरण की जो दौड़ थी, जिसको कहा गया रेस टू आर्मामेंट, उसको भी विरोध करता था कि आप लोग इतने हथियार मत जुटाइए। तो उस समय भारत भी कहता था कि हम केवल जो परमाणु हमारा कार्यक्रम है वो ऊर्जा बनाने के लिए, शांतिपूर्ण उद्देश्यों के लिए, हम हथियार नहीं बनाना चाहते। और दुनिया से भी कहते थे नेहरू कि भाई आप हथियार मत बनाइए। धीरे धीरे जब हमने ये देखा, भारत ने रियलाइज किया कि दुनिया के सारे देश तो बनाते जा रहे हैं और हम पीछे अटके हुए हैं, तो हमें भी बनाना चाहिए वरना हम परेशान हो जाएंगे। तो हमने चौहत्तर में इंदिरा गांधी ने किया, अंठानवे में वाजपेयी जी ने किया। बहरहाल परमाणु आयुधों में बढ़ोतरी होती रही। साम्यवादी शासन वाले चीन ने 1964 में परमाणु परीक्षण किया। अणुशक्ति संपन्न बिरादरी यानी संयुक्त राज्य अमेरिका, सोवियत संघ, ब्रिटेन, फ्रांस और चीन ने संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य भी थे। दुनिया के अन्य देशों पर उन्नीस सौ अड़सठ की परमाणु अप्रसार संधि को थोपना चाहा। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, मैंने चर्चा भी की है। क्या हुआ कि संयुक्त राष्ट्र संघ में एक सुरक्षा परिषद है, आप जानते हैं ना, संयुक्त राष्ट्र संघ का जो सुरक्षा परिषद है इसका मैं सब कुछ आपको डिटेल पढ़ा चुका हूं। तो इस सुरक्षा परिषद में पांच स्थायी सदस्य हैं, पांच स्थायी सदस्य हैं। वो स्थायी सदस्य कौन कौन से हैं? ब्रिटेन, अमेरिका, फ्रांस, चीन और उस समय था यूएसएसआर यानी सोवियत संघ, अब रूस हो गया है, है ना, अब तो रूस रह गया है। तो ये सबके पास क्या हो गया? सबके पास एक तरह से परमाणु हथियार हो गए। और उन्होंने बोला कि अब परमाणु अप्रसार संधि, nuclear non NPT, non proliferation treaty हम करेंगे, यानी कि बाकी देश इसकी परमाणु परीक्षण नहीं कर सकते। ये भारत को मंजूर नहीं था। आपने तो खूब परमाणु हथियार जुटा लिए, बाकियों को आप जुटाने नहीं देना चाह रहे हैं, तो हम खुल के विरोध में आए और हमने चौहत्तर में परमाणु परीक्षण किया। भारत हमेशा से इस संधि को भेदभावपूर्ण मानता आया था। भारत ने इस पर दस्तखत करने से इंकार कर दिया था। भारत ने जब अपना पहला परमाणु परीक्षण किया तो इसे शांतिपूर्ण परीक्षण करार दिया, लाफिंग बुद्धा कहा गया। बुद्ध का इसलिए भी नाम रखा गया क्योंकि हम ये दिखाना चाहते थे कि बुद्ध शांति के प्रतीक हैं, ध्यान रखिएगा। तो हमने कहा कि हम शांतिपूर्ण परीक्षण कर रहे हैं, हम इससे कोई हथियारों का क्लेम नहीं करेंगे, हम शांतिपूर्ण कार्यों के लिए इसका इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। भारत का कहना था कि वह अणुशक्ति को सिर्फ शांतिपूर्ण उद्देश्यों में इस्तेमाल करने की अपनी नीति के प्रति दृढ़ संकल्प है, यानी हम बस शांतिपूर्ण तरीके से इस्तेमाल इसका करेंगे। अच्छा, तो ये हमारी परमाणु नीति हो गई। और इसमें एक बात आप ध्यान रखिएगा, जरूर लिख लीजिएगा, नो फर्स्ट यूज। भारत ने हमेशा कहा है कि हम पहले इस्तेमाल नहीं करेंगे, नो फर्स्ट यूज की नीति हमारी चलती है, हम किसी को छेड़ेंगे नहीं और छेड़ेगा तो छोड़ेंगे नहीं, ठीक है जी। चलिए दूसरा पॉइंट जिस पर हमें लिखना था कि विदेश नीति के मामले पर सर्वसहमति। विदेश नीति के मामले में सर्वसम्मति आवश्यक है, क्योंकि यदि सर्वसम्मति नहीं रहेगी तो अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर अपना पक्ष प्रभावशाली तरीके से नहीं रख पाएंगे। सर्वसम्मति यानी भारत जो स्टैंड ले तो पूरा देश एक दिखाई दे, ये ना हो कि भारत कुछ कह रहा है और दूसरे लोग कुछ, अपने देश में ही कुछ लोग और कह रहे हैं, ये ऐसा ठीक नहीं, यानी पक्ष विपक्ष सब एक हो। और उसके कई इंपॉर्टेंट मिसालें हमने पेश की हैं। जब संयुक्त राष्ट्र संघ में कश्मीर वाले मुद्दे पर पक्ष रखना था तो उस समय कांग्रेस की केंद्र की सरकार नरसिम्हा राव की थी, पर गवर्नमेंट ने अटल बिहारी वाजपेयी जो विपक्ष में थे उनको वहां भेजा था और इसका बड़ा ही पॉजिटिव इफेक्ट पड़ा था कि देखिए यहां पर पूरा देश एक साथ बोल रहा है। तो यहां पर सहमति बहुत जरूरी है। भारत की विदेश नीति की विशेषता जैसे गुटनिरपेक्षता, साम्राज्यवाद, उपनिवेशवाद का विरोध, दूसरे देशों से मित्रतापूर्ण संबंध बनाना, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देना, इस पर हमेशा सर्वसम्मति रही है, चाहे कोई भी सरकार आई हो, कोई भी दल रहा हो। ये जो हमारा स्टैंड है कि हम गुटनिरपेक्ष रहेंगे, मतलब किसी भी संघ में शामिल नहीं होंगे, हम साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद का विरोध करेंगे, मतलब गुलामी जो बनाई जाती है, आ, सबसे मित्रतापूर्ण संबंध रखेंगे, इसमें हमेशा हम सर्वसम्मति रहे हैं।
अगला सवाल है कि भारत की विदेश नीति का निर्माण शांति और सहयोग के सिद्धांतों के आधार को मानकर हुआ, लेकिन उन्नीस सौ बासठ से इकहत्तर की अवधि यानी महज 10 सालों में भारत को तीन युद्धों का सामना करना पड़ा। क्या आपको लगता है कि यह भारत की विदेश नीति की असफलता है अथवा आप इसे अंतर्राष्ट्रीय परिस्थितियों का परिणाम मानेंगे? अपने मंतव्य के पक्ष में तर्क दीजिए। बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है। मतलब ऐसे क्वेश्चन आपको यूपीएससी या पीसीएस के एग्जामिनेशंस में भी देखने को मिल सकते हैं। क्या क्वेश्चन कह रहा है? कह रहा है कि भारत की विदेश नीति तो हमेशा ये मानकर बनी कि हम पूरी दुनिया में शांति चाहते हैं, पूरी दुनिया में भाईचारा चाहते हैं, पूरी दुनिया में सौहार्द चाहते हैं, पर फिर भी हमको उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ पैंसठ और उन्नीस सौ इकहत्तर तीन लड़ाइयां दस सालों में लड़नी पड़ी। तो क्या आपको लगता है कि ये भारत की विदेश नीति का फेल्योर है या परिस्थितियां इसका कारण है? तो अब देखिए, उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ इकहत्तर तक भारत को तीन युद्ध लड़ने पर, जिसमें कुछ हद तक भारत की विदेश नीति की असफलता भी मानी जाती है तथा अंतर्राष्ट्रीय परिस्थितियों का परिणाम भी थी। कुछ हमारी विदेश नीति की भी कमी थी, हम चीन की चालों को समझ नहीं पाए, और कुछ हमारी परिस्थितियों का भी परिणाम था जिसमें भारत कुछ कर नहीं सकता था। ठीक है, प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने अपनी विदेश नीति के अंतर्गत सभी पड़ोसी देशों पर विश्वास जताया, परंतु चीन और पाकिस्तान ने उस विश्वास को तोड़ा। ठीक बात है, हमने चीन के साथ पंचशील समझौता किया कि हम एक दूसरे के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करेंगे, हम एक दूसरे के मामलों का समर्थन करेंगे, उसको सहयोग करेंगे, और वो घुस के चीन में, चीन ने घुस कर लड़ाई शुरू कर दी। इसी तरह अंतर्राष्ट्रीय परिस्थितियों जैसे शीत युद्ध ने पाकिस्तान को भारत पर आक्रमण करने के लिए उकसा दिया। तो ये कुछ परिस्थितियां थी और कुछ हमारी नीतियों में कमी रह गई। अगला सवाल है, क्या भारत की विदेश नीति से यह झलकता है कि भारत क्षेत्रीय स्तर की महाशक्ति बनना चाहता है? उन्नीस सौ इकहत्तर के बांग्लादेश युद्ध के संदर्भ में विचार करिए। अब देखिए उन्नीस सौ इकहत्तर में क्या हुआ, भारत ने पाकिस्तान, पहले वो पाकि-, बांग्लादेश जो था वो पहले पाक-, पूर्वी पाकिस्तान था, वहां के लोग परेशान थे। भारत ने हमला किया पाकिस्तान पर, वहां के लोगों को थोड़ी आजादी दिलवाई और समाचार आया कि बधाई हो बांग्लादेश हुआ है। अब इससे क्या आपको लगता है कि भारत उस, इस पूरे क्षेत्र में महाशक्ति बनना चाहता है, रौब जना, जताना चाह रहा है? भारत की विदेश नीति का संचालन इस प्रकार से किया गया है कि भारत विश्व में महाशक्ति बनकर उभरे। बांग्लादेश के निर्माण के लिए पाकिस्तान की पूर्वी पाकिस्तान के प्रति उपेक्षापूर्ण नीतियां थीं, भारत उसमें कुछ नहीं कर रहा था। पाकिस्तान ने पूर्वी पाकिस्तान को जो उपेक्षित किया था, जो उसके प्रति ध्यान नहीं दे रहा था, इस कारण से बांग्लादेश राज्य बना था। भारत हमेशा से शांतिपूर्ण सह अस्तित्व, जिसको बोलते हैं पीसफुल कोएग्जिस्टेंस, इसका समर्थक रहा है। ठीक है, भारत हमेशा से शांतिपूर्ण सह अस्तित्व की नीतियों में विश्वास करता आया है। भारत ने बांग्लादेश युद्ध के समय भी पाकिस्तान को हराया, परंतु उसके सैनिकों को सम्मान के साथ रिहा कर दिया। लगभग तिरानवे हजार सैनिक थे और तिरानवे हजार सैनिकों को भारत ने बंदी बनाया था और रिहा किया। शिमला समझौता आप जानते हैं कितना फेमस है। पाकिस्तान की भेदभावपूर्ण नीति और उपेक्षित व्यवहार के कारण पूर्वी पाकिस्तान की जनता विद्रोह कर बैठी और युद्ध का रूप ले लिया। तो भारत ने अपना नैतिक समर्थन दिया, मोरल सपोर्ट दिया था, भारत कोई दादागिरी नहीं कर रहा था।
अगला सवाल है, किसी राष्ट्र का राजनीतिक नेतृत्व किस तरह उस राष्ट्र की विदेश नीति पर असर डालता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मतलब ये कह रहा है कि जिस तरह का पॉलिटिकल लीडर होगा कैसे वो विदेश नीति को बनाएगा। जैसे एग्जांपल समझिए, अमेरिका में दो नेता देखिए, डोनाल्ड ट्रंप आए, एकदम से विदेश नीति हो गई, सब आतंकवादियों को ढूंढो मारो, आ, किसी धर्म के प्रति रेडिकल भी हो सकते हैं, हम ज्यादा कुछ सुनेंगे नहीं, एग्रेसिव विदेश नीति। बाइडेन आए, ठीक है देखते हैं थोड़ा ऐसा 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 करके। तो इसी तरह भारत में भी अलग अलग सरकारें, अलग अलग विदेश, तो जिस तरह का राष्ट्रीय नेतृत्व रहेगा, जिस तरह का आइडियोलॉजी उनकी रहेगी, उस तरह की विदेश नीति बनेगी। राजनीतिक नेतृत्व की विचारधारा के आधार पर देश की विदेश नीति बनती है। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अपने विचारों द्वारा हमारी विदेश नीति की संरचना संरचना को डाला। नेहरू के विचारों से विदेशी नीति प्रभावित हुई। नेहरू उपनिवेशवाद और साम्राज्यवाद के विरोधी थे। उपनिवेशवाद यानी किसी भी एक देश को गुलाम बनाना या उसके ऊपर राज करना, इसके सख्त विरोधी लोकतंत्र के समर्थक थे। इन समस्याओं को सुलझाने के लिए शांतिपूर्ण मार्ग को ही वो समर्थन करते थे। और इसलिए ये आप हमेशा ध्यान रखिए। तो जो क्वेश्चन में था कि जो राजनीतिक विचारधारा है वो विदेश नीति को बहुत प्रभावित करती है। फिर को जैसे मान लीजिए बीजेपी की सरकारें आने लगी तो उनकी विचारधारा थोड़ी ज़्यादा एग्रेसिव की थी, तो उन्होंने उस तरह की, जैसे फिलिस्तीन, पहले हम फिलिस्तीन की तरफ खड़े रहते थे, बाद में इजराइल की तरफ खड़े होने लगे। तो राजनीतिक नेतृत्व जैसा रहता है, देश की विदेश नीति वैसी बनती है। अब देखिए अवतरण को पढ़िए और उत्तर दीजिए। इस तरह के क्वेश्चन सैंपल पेपर में बहुत पूछे जा रहे हैं। गुट निरपेक्षता का व्यापक अर्थ है अपने को किसी भी सैन्य गुट में शामिल नहीं करना। इसका अर्थ होता है चीजों को यथासंभव सैन्य दृष्टिकोण से न देखना। अगर कभी इसकी जरूरत पड़े तो किसी भी सैन्य गुट के नजरियों को अपनाने की जगह स्वतंत्र रूप से स्थिति पर विचार करना, सभी देशों के साथ दोस्ताना रिश्ते कायम रखना। तो किसी भी गुट के पीछे चलते हुए किसी एक विचारधारा से स्टिक न होना, सभी को मिलाकर चलना, दोस्ती बनाकर चलना, ये गुट निरपेक्षता के बारे में जवाहरलाल नेहरू के विचार थे। अब क्वेश्चन है, नेहरू सैन्य गुटों से दूरी क्यों बनाना चाहते थे? नेहरू सैन्य गुटों से दूरी बनाना चाहते थे क्योंकि सैन्य गुट में सम्मिलित होकर एक देश स्वतंत्र नीति का निर्माण नहीं कर सकता। ठीक बात, अगर मान लीजिए हम सोवियत संघ की तरफ चले जाते तो हमें साम्यवादी विचारधारा अपनानी पड़ती, हर पूंजीवाद तरीके, हर पूंजीवाद वाले देश सबसे दुश्मनी लेनी पड़ती, तो इससे हमारी क्या कॉम्प्रोमाइज होती। इस वर्ड को ध्यान रखिएगा, संप्रभुता, जिसको क्या बोलते हैं अंग्रेजी में सोवरेनिटी, मतलब हम अपने बाहरी और आंतरिक निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र हों। तो अगर हम किसी भी एक सैन्य गुट में चले जाते तो ये स्वतंत्रता हमसे छीन जाती। क्या आप मानते हैं कि भारत सोवियत मैत्री की संधि में गुट निरपेक्षता के सिद्धांतों का उल्लंघन हुआ? अब देखिए ये बहुत बहुत ही डिप्लोमेटिक क्वेश्चन है कि भाई आपने कहा था गुट निरपेक्ष रहेंगे, किसी गुट में शामिल नहीं होंगे, लेकिन सोवियत संघ के बड़े करीब दिखाई पड़े आप, तो क्या आपने उस नियम को तोड़ा? भारत सोवियत मैत्री की संधि में गुट निरपेक्षता के सिद्धांतों का उल्लंघन हुआ क्योंकि भारत सोवियत संघ की तरफ झुक गया, जिसका उल्लेख चीन, पाकिस्तान और भारत के विरोधी राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर करते हैं। तो कई देशों ने कहा कि भारत कहता है गुट निरपेक्ष है, ऐसा है वैसा है, पर सोवियत संघ के साथ खड़ा रहता है, सोवियत संघ हमेशा इसका साथ देता है, उसी की तरह समाजवादी विचारधाराएं चलाता है, पांच साल की योजना उसी के तौर पर कॉपी करता है। इकहत्तर में युद्ध हुआ तो सोवियत संघ की पनडुब्बियां आ गई मदद करने, तो थोड़ा सा उधर झुकाव तो हुआ, सैन्य सहयोग भी मिला।
अगर सैन्य गुट ना होते तो क्या गुट निरपेक्षता की नीति बेमानी होती? 1990 के बाद ही गुट निरपेक्षता के अस्तित्व के औचित्य को लेकर सवाल खड़े हुए, इससे पहले नहीं। सैन्य गुट ही गुट निरपेक्षता की नीति के जन्मदाता है। ये ठीक है कि अगर सैन्य गुट ना हो, मतलब दो बड़ी महाशक्तियों का गुट ना हो, तो क्या गुट निरपेक्षता जैसी चीज का कोई मतलब है? तो जाहिर सी बात है, अगर दो बड़े गुट थे सोवियत संघ अमेरिका, तभी गुट निरपेक्षता की बात थी। वो नहीं हुए, वो एक गुट उसमें खत्म हो गया, तो अब गुट निरपेक्षता का बहुत प्रासंगिकता नहीं रह गई है। तो ये आपके एनसीईआरटी के सवाल थे जिसका एक मॉडल आंसर मैंने आपको देने का प्रयास किया है। बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इसको आप जरूर पढ़ लीजिएगा और ये आपके परीक्षाओं में भी काम आएंगे। इसमें किसी क्वेश्चन में कोई डाउट या समस्या है तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और जितने इसके टॉपिक्स हैं ये मैंने ऑलरेडी पहले करा दिए हैं, उसको भी पढ़ते रहिए, समझते रहिए। ठीक है स्टूडेंट्स, एक बात का और ध्यान रखिए कि मैग्नेट ब्रेन्स एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां इसकी जो भी जो इसके वेबसाइट है, जैसे मान लीजिए www.magnetbrains.com या मैग्नेट ब्रेन्स का जो एप्लीकेशन है या जो यूट्यूब प्लेटफॉर्म है, वहां पर आप ये सारे कोर्सेज पढ़ सकते हैं। CBSE English Hindi medium, NTSE olympiad, CUET, IIT JEE, UP Bihar board, spoken English, NEET, bank insurance, सारे कंपटीशन के एग्जाम्स, इसको आप 100% फ्री यहाँ से पढ़ाई कर सकते हैं। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ई बुक्स और बुक्स का भी लिंक है, जहां से आप किताबों के माध्यम से भी अपनी तैयारी कर सकते हैं और परीक्षाओं को आसान बना सकते हैं। हाँ, जो सोशल मीडिया हैंडल्स हैं मैग्नेट ब्रेन्स के, इससे जरूर जुड़े रहिए, ट्विटर, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फेसबुक, ताकि आपको सारी की सारी जानकारियां मिलती रहें, आप अपडेटेड रहें। ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए ताकि हम बहुत सारी वीडियोज़ आप तक लेकर आते रहें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना बहुत ध्यान रखिए। Take care, bye bye.